एहम खबरों के साथ लोकसफ़ चुनाओ के चौथे चरण में नौ राजियों की खत्तर सीटों पर राज शाम चुनाओ प्रचार थम गया इस दौर में 12 करोड 89 लाग से जादा मतदाता और 945 उमिद्वार है चुनाओ आयोग ने शांती पूर्ण और सुचारू मतदान के लिए पुखता इंतिजाम किये हैं जिला मुख्यालियों में मतदान कर्मियों के लिए ईवेम और चुनाओ सामगरी मुहया कराने और मतदान केंद्रों तक पहुचाने के काउंटर बनाए गये हैं चौथे चरण में महराष्ट्र में 17, राजस्थान और उत्रप्रदेश में 13, मध्यप्रदेश और ओडिशा में 6, 6, पश्चम बंगाल की 8, बिहार में 5, जारखंड की 3 सीटे और जमुकश्मीर की 1 सीट अनंतनाग पर दूसरे दौर का मतदान होगा इस सीट पर 3 चरणों में मतदान हो रहा है और इस दौरे में जिन प्रमुक हुमिद्वारों पर लोगों की नजरे हैं उनमें बिहार के बेगु सराय लोगसभा सीट से केंद्रिया मंत्री गिरिराज सिंग हैं उनका मुकाबला RJD के तनवीर हसन से है और यूपी की बात करें तो यहां कन्नौज लोगसभा सीट से अखिलेश यादव की पत्नी डिंपल यादव का मुकाबला सुबरत पाठक से है वही कानपूर से पूर्वके इंद्रिया मंत्री श्री प्रकाश जैस्वाल का मुकाबला BJP के सत्यदेव पचाओरी से है उधर पश्रिम बंगाल में आसन सोल लोगसभा सीट पर स्टार दिख रहे हैं टीमसी की मुनमुन सेन है तो BJP के उमिद्वार बाबुल सुप्रियो हैं दोनों की तक्कर बताई जा रही है आसन सोल सीट से वही कॉंग्रिस की प्रियादत का मुकाबला BJP के पूनम महाजन से है मुंबई में मुंबई उत्तर मध्य सीट से BJP और कॉंग्रिस के बीच मुकाबला पूनम महाजन BJP से और प्रियादत कॉंग्रिस से उडिश्या विधान सभा चुनाओं के चौथे चरण के लिए भी आज शाम चुनाओं प्रचार थम गया और इस दौर में 41 विधान सभा सीटों पर 29 अपरेल को मतदान होना है और नतीजों का एलान 23 मई को होगा और 29 अपरेल को होने वाले मतदान से पहले तमाम जगों पर हमारे समवादाता मौझूद है और तमाम अपडेट्स आप तक चुनाओं के पहुँचा रहे हैं अखिलेश सुमन हमारे साथ बिहार के दरभंगा से जुड़ रहे हैं और रविंद्र शेवरान जुड़ रहे हैं मुंबई से पहले आपके पास आना चाहेंगे रविंद्र जाना चाहेंगे महराश्र का मुकाबला कैसा दिख रहे हैं और खास्तोर पे क्योंकि आप मुंबई में है स्टार फैक्टर भी है वहां पे कई दिगज बीजेपी के भी है और किस तरह से शिवसेना को आप देख रहे हैं जो गडबंधन है कितना उनकी पॉसिबिलिटी कितनी दिख रही है किस तरह का चुनावी महौल है महराश्टर में जी अब हिलाशा देखिए इस चरण में जो 17 सीटों पर महराश्टर में चुनाव हो रहा है यह अंतिम चरण है इसके बाद महराश्टर के ताम सीटों पर चुनाव संपन हो जाएगा इसमें एक बड़ा चंक जो है वो मुंबई छेतर से है मुंबई की हलाके शहर की 6 सीटे हैं और इनमें अगर हम लोग कल्यान भिवंडी और थाने की सीटें जोड़े तो पुल 9 सीटों पर यहां पर इस इलाके में चुनाव है बहुत एहम यह चुनाव देखिए है पिछली बार 2014 के चुनाव में यह तमाम सीटें बीजेपी के खाते में गई थी और 17 मेंसे एक ब देख पर रही है एतिहासिक विक्टोरिया टर्मिनस जिसको आज कल सीटी यह चात्रपती सिवाजी रेलवे स्टेशन बोला जाता है इसी इलाके से आतंकवादी आये थे यहां पर हमला किया था और इसके अलावा फिर ताज और और होटल में जिस तरीके से कई लोगों को मो दिवारी स्टरेकर हो गया तो इस इलाके में आतंकवाद राष्ट्रवाद यह दोनों बड़े एहम मुद्दे हैं प्रधानमंतिन नरेंद मोदी ने भी जब भाशन कल यहां पर मुंबई को कॉम्पलेक्स में दिया था उन्होंने कहा था कि जिस तरीके से पिछली सरकारें 26-11 के हमले के बाद उसका माकूल जवाब नहीं दे पाई उन्हें खाले मुख्य मंतरी को बदला ग्रह मंतरी को बदला लेकिन जिस तरीके से पुलवामा में हमला हुआ है उसके बाद भारती सेना ने एक सशक्त जो जवाब है पाकिस्तान के घर में घुसकर वो जवाब दि जो कि जनता के हित में काम कर रही है लगातार विकास के काम कर रही है पांट साल में जो विकास के काम हुए हैं उनको आगर बढ़ाना चाती है तैक इस्टार्स की आपने बात की मुंबई के अलग-अलग छेत्रों में यहां!!! हम लोग खड़े हैं यहां पर मिलिन देवडा जो कॉंग्रेस के मुंबई के अध्यक्ष भी है उनका मुकाबला अरविंद सावन्थ जो सिटिंग आपने बताया कि सुरक्षा एक बड़ा मसला है हम आपको बता दे कि नव विक्रम भी हमारे साथ जोड़ गए है उतर प्रदेश से उनका रुक करेंगे लेकिन इस वक्त हम चल लेते हैं अब दर्भंगा अखिलेश वाह मौजूद हैं अखिलेश आपसे जाना चाहेंगे कि कि इस चरण में पांच सीटे हैं और अगर हम गंगापार की बात करते हैं दर्भंगा की बेगुसराई यह जितनी भी सीटे हैं यहाँ पर किस तरह का चुनावी समिकरण है और स्थानिय मुद्दे क्या हैं देखिए जो दर्भंगा सीट है काफी इंट्रेस्टिंग है दर्भंगा इसमें इंट्रेस्टिंग है कि पिछले 2014 के चुनाओं में जितने उमिद्वार थे सारे के सारे बदल दिये गए दर्भंगा से किर्थी आजाद ने 2014 में चुनाओं जीता था बीजेपी के टिकट से वे बीजेपी से तीन बार चुनाओं जीत चुके थे लेकिन इस बार वे बीजेपी में नहीं है उन्होंने कॉंगरेस का दामन थामा है उसके बाद अगर देखे तो आरजेडी से उसमें ए फात्मी थे ए फात्मी मत 34,000 वोटों से हारे थे लेकिन इस बार आरजेडी भी उ यहां दरभंगा में मुकाबला हो रहा है जो दरभंगा की एक खास बात और है जानते हैं कि मिथला का एक हार्ट इसे बोलते हैं जहां तहीं मचली और मिठाई और उसके अलावा एक मिथली कल्चर है यहां माइनॉर्टी के संख्या भी काफी आहम है इसलिए आर्जेडी यहा से उतारने का कि हम चुनाव जीत जाएंगे चार बार फात्मी यहां से चुनाव जीत भी चुके हैं इसलिए आर्जेडी को भी भरोसा है कि वे चुनाव जीत जाएंगे और चुकि गोपाल जी ठाकूर है बीजेपी के प्रधानमंति नहींद मुदी खोद यहां थे 25 सप्र कि यहां भी काफी जिक्र है लोगों का कहना है कि एक नहींद मुदी ने जो आतंकबाद के खिलाप या राश्च के नाम पे जो दिया है उन मुदों के साथ भी कुछ लोग हैं लेकिन उसके अलावा जो विपक्ष के सामने एक बड़ी चुनावती है कि कैसे उन मुदों को क दमन हो रहा है इस बात को उठा रहा है तो यह जो समाजीक मुद्धे हैं समाजीक मुद्धे हैं यहां पे और निशी तोर पे अस्थानिये मुद्धे जो बहुत हैं यहां की सरकार चलिए यानि कि स्थानियों और राश्च्रिया दोनों मुद्धे जो है वो बिहार के इस चुनाव में चाहिए रहे और प्रचार के दौरान ये बाते देखने को मिली उत्तर प्रदेश में क्या कुछ रहा प्रचार आज थम गया है नविक्रम हमारे साध जुड़े है कानपूर से नविक्रम जानना चाहेंगे आपसे किस तरह के मुद्दे चाहिए हुए हैं उत्तर पर अगर जो हम मुकाबला कहते हैं बीजेपी कॉंग्रेस और गडबंधन की तो किन मुद्धों को इन लोगों ने प्रचार में उच्छाला है? अगर गडबंधन की बात करें तो गडबंधन में जिस तरीके से अखलेश यादव ने शुरुआत में नारा दिया था सामाजिक नियाए से महा परिवर्तन वो लगातार सामाजिक नियाए को लेकर अपने अपना चुनाव लड़ रहे हैं लोगों के बीच जा रहे हैं खास त अब इलाशा आपको बताना चाहूंगा हम अगर बंदेल खंड जैसे अलाके की बात करें या कानपुर मैं अभी जिस जगे जहां कानपुर देहात के एक शेत्र में मौजूद हूँ यहां कुछ दिनों पहले बिजली नहीं थी आज के दोर में स्ट्रीट लाइट हैं और ब की जाए तो वहां लगातार यह दिखता है कि वो लोग एर स्ट्राइक का मुद्दा उठाते हैं वो लोग सीमा सुरक्षा का मुद्दा उठाते हैं हर कोई अपने जो हर कोई जानता है और कहता है कि यह चुनाव जो प्रधानमंत्री पद के लिए हैं अगर प्रधानमंत्र के लिए कोई बहतर दाविदार हमें दिखाई देगा हम उसे वोट करेंगे जी और तो शेत्रिय धलू के लिए थोड़ा सा मुश्किल भरा हो सकता है आने वाले आने वाले दिनों में जितने भी चरण हैं उतने मद्दान क्योंकि यह लगातार पहले चरण से हम लोग बिखाई बनाने की जिससे की वहाँ विकास हो सके वो अभी इस चुनाव में दिखाई दे रही है कुछ लोग बोल रहे हैं कि चली यानि कि कुछ एहम मुद्दे हैं प्रदेश से जुड़े हुए जो उठाय जा रहे हैं लेकिन खास तोर पर चाहे बिहार की बात हो महरास् आपका शुक्रिया उतर प्रदेश की जानकारी हमें देनी के लिए इतर लोगसभा चुनाव के चौथे चरण के प्रचार का आज आखरी दिन था तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने आज उतर प्रदेश के कन्नौज और हरदोई में जनसभा को संबोधित किया इन दो प्रधान मंत्री ने सीतापुर में भेजन सभा को संबोधित किया सीतापुर में पांचवे चरण में 6 मई को मतदान होना है और इस मौके पर प्रधान मंत्री ने कहा कि सत्ता पाने के लिए जो विपक्ष के नेता एक हो गये हैं लेकिन मंच साजा करने को तैयार नहीं देखा किया अपने कॉंगरेस के नेता के साथ और किसी दल के नेता को देखा क्याहिं। समझ नहीं आ रहा है कि वोट मांगे तो किस मुद्दे पर मांगे जात पात के समिकरण से अपना वजूद बचाने का जो खेल इनों ने रचा था वो इन पर ही भारी पड़ गया है उत्तर प्रदेश में 29 अपरेल को चोथे चरण के 13 सीटो शाह जहाँपूर, अर्दोई, उन्नाव, फरुखाबाद, इटावा, कन्नौज, कानपूर, अकबरपूर, जालौन, जहासी, हमीरपूर में मतदान होना है उत्तर बीजेपी अध्याक शमिश्चा ने आज ओडिशा के मयूर भंज और जाजपूर में जनसभाओं को संबोधित किया चोथे चरण में 29 अपरेल को ओडिशा में 6 लोग सभा सीटो पर वोट डाले जाएंगे इसमें मयूर भंज, बालासौर, भद्रक, जाजपूर, केंद्रपाडा और जगत सिंगपूर सीट शामिल है साथी ओडिशा में विधान सभाओं की 41 सीटों के लिए भी 29 अपरेल को मतदान होगा जाजपूर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए अमिश शाह ने कहा कि पुल्वामा हमले का जवाब सिर्फ मजबूत सरकार ही दे सकती थी हमने पाकिस्तान के घर में घुज कर पाकिस्तान को करारा जवाब दिया और इससे पहले बीजेपी अध्याक्ष अमिश शाह ने जारखन के पलामू में भी जनसभा को संबोधित किया अमिश शाह ने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जैसे सशक्त नित्रित्व सालों बाद देश को मिला है देश की जनता तय करके बैठी है कि फिर से देश का प्रधान मंत्री मोदी जी को ही बनाना है कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी और कॉंग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने आज उत्तर प्रदेश में चुनावी सभा को संबोधित किया राई बरेली में उन्होंने कहा के न्याय योजना के माध्यम से सबको न्याय मिलेगा तीर लाग साथ हजार रुपे पांच क्रोव बैंक अकाउंट में जाने वाले हैं मगर परिवार में पैसा महिलाओं के बैंक अकाउंट पर जाएगा भाईयों बार में मुझ के हमें गिये क्या पर दिया वो आपके आपके उपर है आप इंसे पैसा ले लेना वोलाग वात है मेरा काम आपके बैंक अकाउंट में लागों करोड रुपे डालने काई मैं अपना काम पुरा कर दो अमेटी राइबरेली अमेटी राइबरेली के गरीब लोगों के बैंक अकाउंस में डैरेक्ट हर महीने पहली तारीक हर महीने 6,000 रुपे कॉंगर्स महासचेव प्रियंका गांधी वाडरा ने आज उन्नाओ और बारा बंकी में चुनाओ प्रचार किया उन्नाओ में प्रियंका गांधी ने रोड शो किया और इस दौरान काफी संख्या में लोग सडको के किनारे मौजूद दिखे आपके अधिकार हैं आपके हक हैं गरीबों का पेट कैसे पले? रोजगार कैसे हो? गरीबी सुचकांक? कैसे घटे? वो हमारी प्राथ लिखता है हमारी जो लडाई हमेशा से रही है जल जंगल का उस विसय को भी हम लोगों ने रखा है किस तरीके से CNT, SPT कानून के माध्यम से यहां पर लोगों को? किस तरीके से वनदिकार कानून के माध्यम से यहां के लोगों को? कि इस तरीके से रिजर फॉरेस्ट के नाम पर यहां के आदिवासियों को जंगलों से बेदखल करने का सडियन चल रहा है उधर बीजेपी में शामिल हुए बॉलिवुड अभिनेता सनी देओल ने आज बाड मेर में रोड शो किया इस दोरान जहां एक तरफ रैली में बेतहाशा भीड दिखी वहीं बैक्ग्राउंड में सनी दोल के समर्थक उनकी फिर्म गदर का समबाद हिंदुस्तान जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा के नारे लगाते दिखे बीजेपी में शामिल होने के बाद सनी का ये पहला रोड शो था भारती जनता पार्टी उमिद्वार गौतम गंभीर एक नई मुसीबत में फस गए हैं इस्ट दिली में बिना इजासत रैली करने के मामले में चनावायोग ने गौतम गंभीर के खलाफ FIR दर्ज किया है जनावायो के आदेश के बाद दिली पुलिस ने ये कारवाई की है